Desert eagle free fire की सबसे खतरनाक पिस्टल है एंड हर एक कस्टम लवर Desert Eagle को ऐसे चलाना चाहता है जैसे कि राइट स्टार या फिर वाइट एफ़ अगर आप सब एक कस्टम लवर हो या फिर सी एस लवर हो तो आप सबको Desert Eagle चलाना आना ही चाहिए, क्योंकि इसकी एक गोली इनिमी के हेड को फोड़ सकती है एंड सारा का सारा मैच आपके नाम करवा सकती है। सो, इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं अपडेट के बाद Desert Eagle की एडवांस लेवल Headshot टेक्निक। वैसे तो Desert Eagle एक एडवांस लेवल का पिस्टल है, बट अगर आप सब इसके साथ एक्स्ट्रा एडवांस लेवल की ट्रिक को यूज करोगे तो आप सबकी ये पिस्टल और भी ज़्यादा एडवांस लेवल की परफॉर्मेंस देगी एंड आप सब चाहे तो Desert Eagle के साथ एक do you and sport को आसानी से वाइप आउट कर सकते हो। अगर आप सब Desert Eagle के साथ एडवांस लेवल के Headshot मारना चाहते हो तो आप सबको कुछ भी नहीं करना, सिर्फ इस वीडियो को पूरा देखना है एंड हर एक टिप्स को अच्छे से फॉलो करना है। लेकिन उससे पहले तुम्हारे इस बाइक की एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप सब चैनल पर न्यू आए हो एंड अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेलेक्ट कर लेना, वरना इस तंत्रा को ढूंढते हुए आओगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं एंड बातें करते हैं कुछ एडवांस लेवल Headshot टेक्निक्स के बारे में। देखो सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज मैं आप सबको टेक्निक्स के बारे में बताने वाला हूं एंड साथ में एडवांस लेवल की ट्रिक्स के बारे में भी बताऊंगा। लेकिन उससे पहले आप सब ये जान लो कि अगर आप सब एक लो sensitivity पर खेलोगे तो आप सबके advance level one tap headshot कभी भी नहीं लगेंगे। आप सबको अपना जो इन गेम sensitivity होता है उसको एकदम हंड्रेड कर देना है, बट अगर आपका Headshot अच्छे से नहीं लगता है तो आप सबको अपना जो मोबाइल sensitivity है वो इंक्रीज करना होगा by using DPI setting. And आप सबको ज्यादा डीपीआई लगाने की जरूरत नहीं है। अगर आप सब एक अच्छे डिवाइस में खेलते हो तो आप साढ़े चार सौ से लेके पाँच सौ डीपीआई यूज कर सकते हो। एंड अगर मैं मेरे पर्सनल डीपीआई के बारे में बताऊं तो मैं अपना जो डीपीआई है वो फाइव नाइन सिक्स रखता हूं। एंड साथ में आपका जो फायर बटन का साइज होता है उसको आप लोगों को फोर्टी फाइव टू लेके फोर्टी सेवन परसेंट के बीच में रखना है। एंड अभी स्टार्टिंग होती है अपनी वीडियो के मेन टॉपिक की, टेक्निक्स एंड ट्रिक्स। देखो ट्रिक्स तो हमें बहुत सारी पता होती हैं, like rotation drag, hold drag and straight drag, but जब तक आप इनको टेक्निक से यूज नहीं करोगे आप सब अच्छे से वन टैप Headshot नहीं मार पाओगे। बट अगर आप इनके पीछे की टेक्निक को अच्छे से समझ लेते हो तो आप सब एडवांस लेवल का गेम प्ले दिखा सकते हो। लाइक मैं आप लोगों को एक एग्जांपल लेके समझा देता हूँ। आप सबको पता है रोटेशन ड्रैग क्या होता है एंड आप सबको रोटेशन ड्रैग अच्छे से परफॉर्म करना भी आता है। बट अभी बात आती है टेक्निक की। मान लेते हैं कोई enemy right side consistently run कर रहा है, अगर हम इस सिचुएशन में इनिमी को रोटेशन ड्रैग मारे तो हमारा वन टैप Headshot बिल्कुल भी नहीं लगेगा, क्योंकि हमारे पास ट्रिक तो है बट उसको यूज करने का सही तरीका नहीं है। आप सब जानते हो एक मैच के अंदर इनिमी की पोजीशन कंसिस्टेंटली चेंज होती रहती है। वो कभी तो स्ट्रेट खड़ा हो जाता है, कभी लेफ्ट एंड राइट मूव करने लगता है, या तो वो हमारे शॉर्ट रेंज में होता है या फिर हमारे लॉन्ग रेंज में होता है। एंड इन सभी सिचुएशन के अंदर अगर आप सही टेक्निक का यूज नहीं करोगे तो आप सब ओनली बॉडी शॉट ही मार पाओगे। लेकिन अगर आपने इनिमी की पोजीशन को समझ के सही टेक्निक का यूज कर लिया तो आप लोग Desert Eagle के साथ एडवांस लेवल के वन टैप Headshot इजीली मार सकते हो। लाइक अगर कोई भी इनिमी लेफ्ट रन करता है या फिर वो राइट साइड की तरफ रन करता है, वहां पर आपको स्ट्रेट ड्रैग का यूज एंड रोटेशन ड्रैग का यूज बिल्कुल भी नहीं करना।
उस सिचुएशन के अंदर आप लोगों के ये दोनों ड्रैग वर्क नहीं करेंगे। इस सिचुएशन के अंदर आपको नॉर्मल ड्रैग का यूज करना है। लाइक अगर एनिमी राइट साइड मूव करेगा तो आप सबको अपने फायर बटन को भी राइट साइड ऊपर की तरफ ड्रैग करना पड़ेगा। एंड आप सब स्क्रीन पर देख सकते हो कि मैंने यहाँ पर अपना जो फायर बटन है उसको राइट साइड ड्रैग कर दिया एंड तभी मेरा वन टैप headshot इजीली लग गया। एंड अगर एनिमी लेफ्ट साइड मूव करेगा तो आप सबको अपना जो फायर बटन है वो लेफ्ट साइड ऊपर की तरफ ड्रैग करना पड़ेगा। तो ये तो थी लेफ्ट एंड राइट सिचुएशन के अकॉर्डिंग आप लोगों को कौन सा टेक्निक यूज करना है। अभी मैं आपको long range and still position के बारे में बता देता हूं। देखो अगर कोई भी एनिमी एकदम स्टिल खड़ा हुआ है उसको अगर आप सब स्ट्रेट ड्रैग मारोगे तो आप सब easily one tap headshot gain कर सकते हो, बट एक कंडीशन के अंदर जब तक आप क्रोशेयर को टच नहीं करोगे। आपको अपना एम बंदे की नेक पर या फिर पाँव के नीचे लाना है एंड जोर से ऊपर की तरफ सीधा सीधा ड्रैग कर देना है एंड आपको अपना क्रोशेयर के ऊपर बिल्कुल भी टच नहीं करना है। उसके बाद बारी आती है लॉन्ग रेंज फाइट की। देखो अगर आपको लॉन्ग रेंज में फाइट लेनी है तो आप सबको पीक लेना आना चाहिए एंड पीक लेने के लिए आप सबको अपना जो क्रोशेयर है उसका यूज करना पड़ेगा, क्योंकि लॉन्ग रेंज में आपका जो एम होता है वो एनिमी से अच्छे से कनेक्ट नहीं हो पाता एंड आप लोगों का शॉट जो है वो मिस भी हो सकता है। इसीलिए लॉन्ग रेंज में पीक लेना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। एंड पीक लेने के बाद आप लोगों को अपना जो क्रोशेयर है उसको छोड़ देना है एंड सीधा सीधा ड्रैग कर देना है। आप लोग लॉन्ग रेंज के अंदर इजीली one tap headshot मार पाओगे। एंड अभी हम बात करने वाले हैं सबसे लास्ट टेक्निक के बारे में जो आपको शॉर्ट रेंज के अंदर बहुत ही ज्यादा हेल्प करने वाली है। आप सब जानते हो शॉर्ट रेंज में वन टैप मारने के लिए ओनली रोटेशन ड्रैग सबसे बेस्ट वर्क करता है, लेकिन इसको टेक्निक के साथ आप लोगों को यूज करना होगा। आप सब ये तो जानते होंगे कि रोटेशन ड्रैग के लिए वाइट एम रखना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बट इसकी पोजीशन क्या रखनी चाहिए वो आप लोगों को अच्छे से नहीं पता होगा। देखो आपका जो ये एम होता है वो या तो एकदम नेक के पास होना चाहिए या फिर इनिमी के पाँव के नीचे होना चाहिए, लेकिन थोड़ा सा साइड में होना चाहिए। अगर आप सब इन दोनों सिचुएशन के अंदर मतलब कि इन दोनों पोजीशन के ऊपर अपना एम रख के रोटेशन ड्रैग मारोगे तो आप लोगों के वन टैप headshot इजीली लग जाएंगे। I hope आप सबको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी, तो प्लीज़ यार इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स में शेयर कर देना। एंड चलिए फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए इस वीडियो को एंजॉय करते रहिए।